हेलो दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता। तो चलिए फटाफट से देर ना करते हुए रेसिपी को हम शुरू कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ दो उबले हुए आलू लिया था और अच्छे से मैंने इसे मैश कर लिया है। तो फोक की सहायता से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना हो। तो अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा सा मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ हम डालेंगे। आप अपनी पसंद का कोई सा भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे मटर डाल सकते हैं या फिर शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। तो बारीक कटा हुआ हरी मिर्च इसमें डाल देते हैं। दो से तीन चम्मच इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़ा सा मैंने इसमें लिया है कसूरी मेथी, तो वो हम डाल देते हैं। वन फोर्थ इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। वन फोर्थ इसमें डाल देंगे काली मिर्च का और जीरा का पाउडर। वन फोर्थ इसमें डाल देंगे अजवाइन। वन फोर्थ इसमें डाल देंगे Garam Masala Powder और एक छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे अमचूर का वो मसाला पाउडर। और नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे। तो अमचूर पाउडर में भी नमक होता है, तो आप उसी हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। तो हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ़िलहाल इसमें हम डाल लेते हैं Red Chilli Flakes, एक से डेढ़ चम्मच इसमें डालेंगे हम। अगर आपको तीखा और चटपटा खाना पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। तो सारी चीज़ें डाल लेने के बाद हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि आलू में जो भी हमने मसाले डाले हैं तो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए और ये चटपटा सा स्टफिंग बनकर हमारा तैयार हो जाए। तो अच्छे से हाथों से ही आप इसे मिक्स कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने स्टफिंग बना लिया है, बहुत ही चटपटा ये स्टफिंग बनता है। तो फ़िलहाल इसे साइड में रख देते हैं। तो अब हम एक बाउल में लेंगे एक कप आटा। तो आप ये नाश्ता आटे से भी बना सकते हैं, मैदे से भी बना सकते हैं या फिर बेसन से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। तो वन फोर्थ इसमें डाल देंगे हम नमक। तो नमक आप इसमें स्वाद के अनुसार ऐड कर दीजिएगा। और दो से तीन चम्मच इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता। एक चम्मच हम डाल देंगे इसमें Red Chilli Flakes. One fourth इसमें डाल देंगे जीरा का और काली मिर्च का पाउडर। वन फोर्थ इसमें डाल देंगे अजवाइन। एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे जीरा। और सारी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करेंगे। तो ये बैटर ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला, तो मीडियम थिक होना चाहिए। जैसे कि आप देख रहे होंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स या गुठलियाँ ना हो। तो बिल्कुल आप इस तरीके से बैटर को बना लीजिएगा। बिल्कुल स्मूथ सा हमें ये बैटर बनाना है। तो देखिए बैटर का थिकनेस इस तरीके का होना चाहिए। अगर आप इसे पाँच मिनट में रेस्ट पे रख देंगे तो ये थोड़ा सा और थिक हो जाएगा।
फ़िलहाल चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो मैंने यहाँ ब्रेड के छः स्लाइसेस लिए हैं, तो इसमें से हम एक स्लाइस लेंगे और इस तरीके का एक हम कप लेंगे। बिल्कुल ये छोटे साइज़ का कप है, आप चाहे तो कोई कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से हम प्रेस कर लेंगे ब्रेड के ऊपर रख के और इस तरीके से गोल काट लेंगे हम। आप इसका ब्रेड क्रम्स बनाकर रख लीजिएगा, नेक्स्ट जब आप पकौड़ा बनाएंगे तो उसमें आपका यूज़ हो जाएगा। तो इसी तरीके से हम एक एक करके सारे ब्रेड को काट लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारा ब्रेड काट लिया है और चलते हैं अब नाश्ते को फटाफट से बनाने। तो स्टफिंग को हम लेंगे हाथों में इस तरीके से गोल गोल साइज़ का। तो जैसे आप टिक्की बनाते हो तो बिल्कुल आप उस तरीके से बिल्कुल हथेली के बीच में रख के इस तरीके से गोल कर लीजिएगा। और फिर एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर हम इस तरीके से रखेंगे और हाथों से थोड़ा सा प्रेस करके इसे चिपका देंगे। तो इस तरीके से हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। तो इस तरीके से ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर हम अच्छे से चिपका लेंगे। थोड़ा सा हाथों से प्रेस कर लीजिएगा ताकि ये ब्रेड में अच्छे से सेट हो जाए। तो इस तरीके से हम सारा नाश्ता बना लेंगे। तो देखिए मैंने सारा ब्रेड का स्लाइस को अच्छे से स्टफिंग से भर दिया है। तो अब हम चलते हैं कि क्या करना है। तो बैटर हमने जो तैयार किया था अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये पाँच मिनट रेस्ट पे रहा है तो काफ़ी अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि ब्रेड का एक नाश्ता हम इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर हम डिप कर देंगे और चम्मच से सारा हम इसे बैटर में कोट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, और सीधा इसे उठाकर हम गरम तेल में इसे डाल देंगे। तो तेल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो एक एक नाश्ता हम इसी तरीके से बैटर में डिप करेंगे ताकि चारों तरफ अच्छे से कोट हो जाए। और इसके बाद हम गरम तेल में फटाफट से डाल देंगे, क्योंकि ब्रेड बहुत जल्दी गल जाता है। तो बस अब जब आपका तेल गर्म हो जाए तभी आप ब्रेड को बैटर में डिप करें और फटाफट से तेल में आप उसे डाल दें। तो देखिए एक साइड से काफ़ी अच्छे से लाल हो गया है, तो दूसरे साइड भी हम इसी तरीके से पलट लेंगे। तो देखिए काफ़ी प्यारा कलर आया है और इसे फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है फ्रेंड्स, दो से ढाई मिनट में फ्राई हो जाता है। तो बहुत ही ये टेस्टी और चटपटा नाश्ता बनकर तैयार होता है। देखिए इसे फ्राई होते हुए दो मिनट हो चुके हैं, काफ़ी फुले फुले ये नाश्ता बनते हैं। देखिए बिल्कुल कचौड़ी की तरह ये नाश्ता फूल जाते हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही चटपटा होता है। तो जब भी आपको कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे तो फटाफट से आप ब्रेड का और आलू का ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए हमारा नाश्ता भी फ्राई हो चुका है और इसे फ्राई होते हुए ढाई मिनट हो चुके हैं। तो सारा नाश्ता हम इस तरीके से निकाल लेंगे और बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम इसी तरीके से गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही जल्दी बनने वाला नाश्ता है। तो देखिए दूसरा बैच भी हमारा नाश्ता का बनकर तैयार हो गया है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं और गर्मा-गर्म चलते हैं अपने नाश्ते को सर्व करने। बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता है ये।
और ये लीजिए, बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल पाँच मिनट में ये नाश्ता बन जाता है, इससे ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है फ्रेंड्स। तो एक बार आप इस तरीके से ब्रेड और आलू का ये नाश्ता, चटपटा सा नाश्ता बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको और आपकी फैमिली को या कोई जो गेस्ट भी आ रहा है तो उसे भी बहुत ही पसंद आएगा। ना ये समोसा है, ना ये कचौड़ी है, लेकिन ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट। तो मैंने आपको एक तोड़ कर दिखा भी दिया है कि ये नाश्ता कितना टेस्टी और चटपटा बना है। जब आप ये नाश्ता खुद बनाएंगे तो आपको खुद पसंद बहुत आएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन आती है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन यानी मैसेज सबसे पहले आपको मिल सके, ताकि फटाफट से वीडियो को आप वॉच कर सके। Thank you.